हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? स्वागत है आप सबका डाउटनट क्लासेस में। तो बेटा आज हम पढ़ने वाले हैं general organic chemistry के कुछ बहुत ही Important Questions जो आपका कंसेप्ट तो स्ट्रॉन्ग करेंगे ही, साथ ही साथ आप इन क्वेश्चंस को लगा के जितने भी जीओसी के जो इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स के क्वेश्चंस हैं उसके बारे में आपका सारा मिसकंसेप्शन, जितनी भी आपके, अ, अंडरस्टैंडिंग है वो सारी क्लियर हो जाएगी और अच्छे से। और, अ, चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। General organic chemistry most important questions, किस तरह के क्वेश्चंस हमारे इसमें आते हैं और इससे आप क्या-क्या कंसेप्ट सीख सकते हो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला सवाल देखते हैं बेटा। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, arrange the following in order of their stability according to their stability order. इन सभी के स्टेबिलिटी ऑर्डर को अगर हमें अरेंज करना है तो कैसे अरेंज करेंगे? तो यहां पर देखा जाए बेटा, आपको ये रहा पहला सवाल और ये रहा दूसरा सवाल। अगर पहला सवाल देखा जाए तो वन टू थ्री, इन तीनों में इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमें बताना है, ठीक है। तो वैसे तो यहाँ पर आपको आंसर दिख रहा है, लेकिन मैं आपको इसका कंसेप्ट बताती हूँ, ठीक है। कंसेप्ट इसका ये है कि ये है आपका कैसा कार्बोकेटाइन, ये भी कार्बोकेटाइन, ये भी कार्बोकेटाइन। ये कौन सा है बेटा? ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन है, ये थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन है और ये टू डिग्री कार्बोकेटाइन है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि मैम डिग्री ऑफ कार्बोकेटाइन क्या होता है? तो बेटा अगर कार्बोकेटायन के, मतलब ये जो पॉजिटिव चार्ज वाला कार्बन है, इसके बगल में डायरेक्टली अटैच्ड सिर्फ एक ही कार्बन लगा हो तो उसको बोला जाता है वन डिग्री कार्बोकेटाइन। अब यहां पर इसके बगल में सिर्फ एक कार्बन आपको दिख रहा है, इसके अगल बगल और कोई भी कार्बन इससे डायरेक्टली अटैच नहीं है, सिर्फ एक ही कार्बन इससे डायरेक्टली अटैच्ड है, इसलिए इसको बोला जाएगा वन डिग्री कार्बोकेटाइन। अब बेटा इसको अगर ध्यान से देखिए तो ये वाला जो कार्बोकेटाइन है, ये वाला जो ये वाला कार्बोकेटाइन है, इसके इधर, इधर और इधर आपको तीन कार्बन डायरेक्टली अटैच दिखाई दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन। और अगर यहां पर देखा जाए तो ये है हमारा कार्बोकेटाइन और इसके यहां पर और यहां पर आपको दो कार्बोकेटाइन्स दिखाई दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा आपका टू डिग्री कार्बोकेटाइन। तो अब हमें डिग्री ऑफ कार्बोकेटाइन पता लग गया है, तो अब जानते हैं कि व्हाट इज अल्फा कार्बन। बेटा जो भी आपका कार्बोकेटायन हो या कार्बोएनायन हो या फ्री रेडिकल हो या कोई भी फंक्शनल ग्रुप हो, उसके बगल में, उसके जस्ट बगल में लगा हुआ कार्बन को हम अल्फा कार्बन बोलते हैं। तो जैसे कि यहां पर देखिए, ये है हमारा कार्बोकेटाइन, इसके बगल में ये जो कार्बन लगा है इसको बोलेंगे हम अल्फा कार्बन। इसके पास बेटा तीन तीन अल्फा कार्बन है, एक ये, एक ये, एक ये, क्योंकि इससे तीन तीन क्या जुड़े हुए हैं बेटा, कार्बन जुड़े हुए हैं। और अगर इसको देखा जाए तो इसके पास दो अल्फा कार्बन है, एक ये और एक ये, दो अल्फा कार्बन है। बेटा अल्फा कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन को बोला जाता है अल्फा हाइड्रोजन। और यहां पर जब भी आपको स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन या किसी भी स्टेबिलिटी के बारे में पूछा जाए तो हमेशा आप स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताएंगे। सबसे पहले जो एरोमेटिसिटी शो कर रहा हो, जहां पर carbocation, carboanion, resonance, mesomeric effect, इन सब की वजह से अगर कोई एरोमेटिक कंपाउंड बन रहा है तो वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं चेक फॉर एरोमेटिसिटी। अगर एरोमेटिसिटी है तो उसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा प्रेफरेबल होगी, सबसे ज्यादा डोमिनेटिंग होती है एरोमेटिसिटी से आई हुई स्टेबिलिटी। अगर एरोमेटिसिटी नहीं है, जैसे यहां पर इनमें से कोई भी कंपाउंड एरोमेटिक नहीं, तो फिर हम चेक करेंगे रेजोनेंस। आर मतलब रेजोनेंस। क्या यहां पर आपको कोई कॉन्जुगेशन दिखाई दे रहा है? नहीं। अगर कॉन्जुगेशन नहीं है तो रेजोनेंस नहीं है, और अगर रेजोनेंस नहीं है तो मीजोमेरिक इफेक्ट भी नहीं होगा। मीजोमेरिक इफेक्ट को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। ना एरोमेटिसिटी है, ना रेजोनेंस है, ना मीजोमेरिक इफेक्ट है। तो यहां पर अब देखेंगे हम हाइपर कॉन्जुगेशन, और हाइपर कॉन्जुगेशन के बाद देखते हैं बेटा इंडक्टिव इफेक्ट। बेटा हाइपर कॉन्जुगेशन होता है किसी भी कार्बोकेटायन या फिर फ्री रेडिकल में ज्यादा पाया जाता है, जिसमें से कार्बोकेटायन में ज्यादा अच्छा हाइपर कॉन्जुगेशन होता है। तो यहां पर अगर देखा जाए तो हाइपर कॉन्जुगेशन से हम बताएंगे इसका answer. The concept is hyper conjugation. बेटा हमारे कार्बोकेटायन के पास जितना ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होगा उतना ज्यादा ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। और इसका अल्फा हाइड्रोजन देखा जाए तो इसने तीन बॉन्ड तो ऑलरेडी बना चुके हैं और इसके पास एक अल्फा हाइड्रोजन बच गया। इसके पास बेटा तीन अल्फा कार्बन है, हर कार्बन पे यहां पर देखा जाए तो तीन अल्फा हाइड्रोजन यहां, दो अल्फा हाइड्रोजन यहां, दो अल्फा हाइड्रोजन यहां, मतलब टोटल इसके पास सेवन अल्फा हाइड्रोजन हैं। जबकि इधर देखा जाए तो दो अल्फा हाइड्रोजन यहां, तीन अल्फा हाइड्रोजन यहां, यहां पर टोटल पांच अल्फा हाइड्रोजन है। मैंने बताया आपको कि जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन उतना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर और उतनी ही ज्यादा हमारे हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी। तो यहां पे सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटायन वो होगा जिसके पास सबसे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है, दैट इज सेकेंड नंबर। उसके बाद आएंगे थर्ड नंबर पे और उसके बाद आएंगे फर्स्ट नंबर पे। सो ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, राइट। तो यहां पर जो आपने आंसर बताया वो किससे बताया? हाइपर कॉन्जुगेशन द्वारा। अब सेकंड क्वेश्चन में हमसे स्टेबिलिटी पूछा है बेटा, यहां पर भी जो आपको स्टेबिलिटी बतानी है वो कार्बोकेटायन की ही बतानी है।
ये भी कार्बोकेटायन, ये भी कार्बोकेटायन, ये भी कार्बोकेटायन। अब इसका डिग्री देखा जाए तो बेटा ये भी वन डिग्री, ये भी वन डिग्री और ये भी वन डिग्री। मतलब यहां पर मैं डिग्री ऑफ कार्बन से तो नहीं बता सकती हूं कि कौन सा कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल है, क्योंकि सबकी सेम डिग्री है, सबके पास same number of alpha hydrogens है। तो अब यहां पर क्या लगेगा, रेजोनेंस है नहीं, मेसोमेरिक है नहीं, हाइपर कॉन्जुगेशन सब में सेम है। तो अब क्या देखेंगे, तो अब देखेंगे हम इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट से हम देखेंगे कि पॉजिटिव चार्ज स्टेबल हो रहा है या अनस्टेबल हो रहा है। बेटा पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की कमी। पॉजिटिव चार्ज मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी। अगर इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी को इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो वो स्टेबल हो जाएगा। तो यहां पर कौन डेफिशिएंसी को पूरा कर रहा है? यहां पर लगा हुआ है बेटा नाइट्रो ग्रुप, यहां पे लगा हुआ है सीएन ग्रुप और यहां पे लगा हुआ है फ्लोरीन। ठीक है, यहां पे लगा हुआ है नाइट्रो ग्रुप, यहां पे लगा हुआ है सीएन ग्रुप और यहां पे लगा हुआ है फ्लोरीन। तो बेटा यहां पर अब मेरे को एक चीज आ रही है दिमाग में, यहां पर अगर देखा जाए तो नाइट्रो ग्रुप के पास क्या है, ये, ठीक है, ये ग्रुप है। यहां पर देखा जाए तो ये ग्रुप है, ठीक है, और यहां पर देखा जाए तो ये ग्रुप। अगर मैं यहां पर इंडक्टिव इफेक्ट से माइनस आई का ऑर्डर देखूं तो माइनस आई इफेक्ट वो होता है, माइनस आई इफेक्ट वो होता है जो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है। Minus I effect is shown by electron withdrawing groups, जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। बेटा नाइट्रो, नाइट्रो एक बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, और अगर कोई कार्बोकेटायन है और उसके साथ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है तो वो कार्बोकेटायन को तो सबसे कम स्टेबल करेगा, ये तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी को घटाएगा, उसके बाद ये स्टेबिलिटी को घटाएगा और उसके बाद ये स्टेबिलिटी को घटाएगा। समझ में आ रही है मेरी बात? तो सबसे कम स्टेबिलिटी को, स्टेबिलिटी को सारे ही घटा रहे हैं क्योंकि सारे ही माइनस आई ग्रुप है, चाहे नाइट्रो ग्रुप कह लीजिए, चाहे साइनाइड ग्रुप कह लीजिए, चाहे आप फ्लोराइड कह लीजिए, ये सभी के सभी माइनस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं, सभी के सभी इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं क्योंकि ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं। लेकिन सबसे तेजी से इलेक्ट्रॉन कौन खींच रहा है? नाइट्रो खींच रहा है। और जो जितने तेजी से इलेक्ट्रॉन खींचेगा वो उतना ही ज्यादा अनस्टेबल बनाएगा हमारे कार्बोकेटायन को। तो यहां पर वैसे रटने को तो मैं नहीं कहूंगी, समझने को कहूंगी कि माइनस आई इफेक्ट से कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी घटती है। तो stability of carbocation is inversely proportional to minus I effect.
क्या ये बात आप समझ चुके हैं कि स्टेबिलिटी कार्बोकेटाइन का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा माइनस आई इफेक्ट से, क्योंकि माइनस आई इफेक्ट क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, और जब इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा तो कार्बोकेटाइन ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और उससे आप इलेक्ट्रॉन ले रहे हो तो ये और भी ज्यादा अनस्टेबल करेगा, तो ये हो जाएगा हमारा सही ऑर्डर। ठीक है जी, चलिए तो यहां तक सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए। यहां पे आपने क्या देखा, आपने देखा इंडक्टिव इफेक्ट और हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेटेड ये दोनों क्वेश्चंस थे। आगे बढ़ते हैं बेटा, और यहाँ पर आपका एक और सवाल है, arrange the following according to their acidic strength. इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ के बेसिस पे आप इनको अरेंज कीजिए increasing order of their acidic strength में। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखा जाए व्हाट इज एन एसिड। अगर मैं बोलूं कि बेटा एच ए एक एसिड है तो एच ए के पास टेंडेंसी होगी हाइड्रोजन को देने की, हाइड्रोजन आयन डोनर होते हैं ना एसिड्स, तो ये हाइड्रोजन आयन को दे देगा और चेंज हो जाएगा, बन जाएगा ए माइनस, राइट। अब ये रिएक्शन जितना तेजी से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा बेटा, ये रिएक्शन उतना ही क्या रहेगा, अच्छा हाइड्रोजन आयन देगा। ये जितना फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा उतना ही ज्यादा हाइड्रोजन आयन मिलेगा हमें और उतना ही ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ होगा। कोई रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब जाता है, जब उसके द्वारा बनाया गया प्रोडक्ट बहुत ज्यादा स्टेबल बन रहा हो। अब H प्लस तो वो दे रहा है, प्रोडक्ट में बाकी क्या बच गया, A माइनस। जब किसी भी एसिड से एक हाइड्रोजन निकाल लिया जाता है तो जो आपका बचता है उसको बोलते हैं कॉन्जुगेट बेस, और जब किसी बेस में एक हाइड्रोजन दे दिया जाता है तो जो बनता है उसको बोलते हैं कॉन्जुगेट एसिड। मतलब क्या है, अगर आपने एसिड में से एक हाइड्रोजन निकाल लिया तो बन जाएगा ये कॉन्जुगेट बेस, और अगर किसी बेस में आपने एक हाइड्रोजन ऐड कर दिया तो ये बन जाएगा बेटा कॉन्जुगेट एसिड। ये कंसेप्ट आप पढ़ते हैं आयनिक इक्विलिब्रियम में। तो अब किसी भी कॉन्जुगेट बेस में आप क्या कर दें, स्टेबिलिटी अगर बढ़ा दें कॉन्जुगेट बेस की, तो यहां पर आपने प्रोडक्ट को क्या कर दिया, बढ़ा दिया है। अगर प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी बढ़ा दी है तो रिएक्शन उतनी तेजी से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, और जितनी तेजी से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा उतना अच्छा एसिड। तो यहां पर अपने को देखना है stability of the conjugate base, मतलब इसमें से आप हाइड्रोजन निकाल दीजिए, क्या बन जाएगा बेटा, सी एफ थ्री नेगेटिव। इसमें से भी हाइड्रोजन निकाल दीजिए, ये बन जाएगा सी सी एल थ्री नेगेटिव। अब इन दोनों में स्टेबिलिटी चेक कर लीजिए कि कौन ज्यादा स्टेबल है। तो पहले देखते हैं सी एफ थ्री नेगेटिव, तो कार्बन के ऊपर लगा हुआ बेटा तीन फ्लोरीन, एक ये, एक ये, एक ये, और कार्बन के ऊपर है एक नेगेटिव चार्ज। यहां पर कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर लगा हुआ है तीन क्लोरीन, तीन क्लोरीन लगा हुआ है। अब देखो जरा, फ्लोरीन, क्लोरीन, ये सब क्या होते हैं? माइनस आई इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स होते हैं, क्योंकि इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचते हैं। ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, ये भी इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। अगर कहीं से इलेक्ट्रॉन खींचा चला जा रहा हो, नेगेटिव चार्ज से आपने दुख क्या कर दिया, कम कर दिया, तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये हो जाएगा इसका order, this will be more stable. यहां पर क्या कीजिए, यहां पर भी हाइड्रोजन ऐसे दे दीजिए, ये है आपका नेगेटिव यहां बन जाएगा, इसको भी हाइड्रोजन निकाल दीजिए, नेगेटिव यहां बन जाएगा। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है इसमें, ऑक्सीजन या फिर ये, तो यहां पर जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा since it is more electronegative. ठीक है, तो यहां पर अगर देखा जाए तो इसके पास यहां पर अब क्या हो गया, अगर हाइड्रोजन चला जाएगा तो यहां S और माइनस, यहां पर O और माइनस। ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि यहां पर ये जो लोन पेयर है ना, इसके पास लोन पेयर नहीं, ये लोन पेयर जब देगा, लोन पेयर जब देगा बेटा, नेगेटिव चार्ज को जितना ज्यादा लोन पेयर मिलेगा उतना ही ज्यादा वो अनस्टेबल होगा। नेगेटिव चार्ज को क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन उसके साथ चला जाए। अगर नेगेटिव चार्ज को इलेक्ट्रॉन दे रहे हो in the form of lone pair और in the form of negative charge, तो उसकी स्टेबिलिटी घटेगी। ठीक है ना, चलिए जी, तो ये हो जाएगी इसकी स्टेबिलिटी और ये हो जाएगा अरेंज तो एसिडिक स्ट्रेंथ। ठीक है, इसमें आप इसकी स्टेबिलिटी इसको बोलेंगे। ठीक है, C F three negative, clear. चलिए अब यहां पर बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल रेजोनेंस नहीं देगा, रेजोनेंस नहीं शो करेगा। देखो जरा, यहां पर अगर देखा जाए तो ये क्या है आपका NH3, ठीक है, पॉजिटिव, ये है PR3 पॉजिटिव, ये है। सबसे पहले रेजोनेंस शो करने का कंडीशन क्या होता है बेटा, what is the condition to show resonance effect, that is conjugation. Conjugation होना चाहिए। तो कॉन्जुगेशन किसको कहते हैं बेटा, कोई भी स्ट्रक्चर में ऐसा कंडीशन, कॉन्जुगेशन, उस कंडीशन को कहते हैं किसी भी कंपाउंड में जब आपके पास क्या हो, alternative pi sigma pi bond हो। ठीक है, कंसेक्यूटिवली पाई है, सिग्मा है, पाई, जैसे pi sigma pi sigma pi sigma pi sigma pi, ये है कॉन्जुगेशन। यहां पर भी pi sigma pi sigma pi sigma conjugation. दूसरा, पाई सिग्मा नेगेटिव चार्ज हो अगर, जैसे कि यहां पर पाई सिग्मा नेगेटिव कंजुगेशन है। तीसरा कंजुगेशन का condition pi sigma positive charge का कंजुगेशन, तो यहां पर देखिए पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज का कंजुगेशन, जी बिल्कुल सही है। सिग्मा पॉजिटिव चार्ज हो या फ्री रेडिकल हो, ठीक है, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, पाई सिग्मा फ्री रेडिकल, यहां पर भी है कंजुगेशन। एक और तरह का कंजुगेशन होता है बेटा हमारा पाई सिग्मा, ठीक है, लोन पेयर का कंजुगेशन, ठीक है, तो यहां पर लोन पेयर तो नहीं है लेकिन चलिए ठीक है। पांचवा होता है lone pair sigma positive charge का कंजुगेशन। तो ये पांच तरह के कंजुगेशन हो सकते हैं और यहां पर आप देखेंगे कि सभी में कंजुगेशन आपको नजर आ रहा है, लेकिन क्या रेजोनेंस शो होगा बेटा? अगर यहाँ पे पहले वाले केस में देखते हैं, अगर रेजोनेंस शो होगा तो ये पॉजिटिव चार्ज है तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ बुलाएगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। अगर ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ जाएगा तो यहाँ पर ये बनना चाहिए कि यहाँ पर डबल बॉन्ड NH3 बन जाना चाहिए, इस तरह पॉजिटिव चार्ज और ये हो जाना चाहिए अपना स्ट्रक्चर रेजोनेंस के बाद, यही होना चाहिए ना। लेकिन अगर ध्यान से देखो तो नाइट्रोजन ने यहाँ पर कितने बॉन्ड बना लिए हैं, तीन तो ऑलरेडी हाइड्रोजन से बना हुआ था इसका, दो इसने बना लिया है और कार्बन के साथ बॉन्ड, पांच बॉन्ड बना ली है नाइट्रोजन ने। क्या कभी नाइट्रोजन पांच बॉन्ड बना सकता है? नहीं, कभी नहीं बना सकता। सो इसलिए ये ऐसा कभी भी रेजोनेंस एग्जिस्ट नहीं करेगा, रेजोनेंस शो नहीं होगा इसमें। सिमिलरली यहां पर भी सेम केस है, पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज का, तो यहां पर भी ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ बुलाएगा क्योंकि पॉजिटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी। यहां पर ये, ये बना लेगा पी आर थ्री और ये ऐसे ऐसे एज इट इज। क्या फॉस्फोरस पांच बॉन्ड बना सकता है? बिल्कुल बना सकता है। फॉस्फोरस PCl5 नहीं बनाता है, फॉस्फोरस के पास तो वेकेंट डी ऑर्बिटल है, फॉस्फोरस तो अपनी कोवलेंसी को एक्सपांड कर सकता है, लेकिन नाइट्रोजन नहीं कर सकता था क्योंकि वो सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, तो ये तो शो करेगा। बाकी इधर देखा जाए तो यहाँ पर pi sigma positive negative charge का आपके पास कंजुगेशन तो दिख रहा है, नेगेटिव चार्ज इधर को आएगा, ठीक है, और ये जाएगा आपका इधर को। तो जब नेगेटिव चार्ज इधर को आएगा तो आपका ये जो बॉन्ड है ये कुछ ऐसा बन जाएगा कि ये आ जाएगा आपका नेगेटिव इधर और ये बॉन्ड आ जाएगा इधर। तो क्या कभी रिंग के अंदर कंसेक्यूटिव डबल बॉन्ड, क्या कभी रिंग के अंदर कंसेक्यूटिव डबल बॉन्ड बन सकता है? क्योंकि इस वाले कार्बन का अब हाइब्रिडाइजेशन sp हो चुका है और अगर sp होगा तो वो लीनियर शेप का रहना चाहेगा, उसको आप रिंग में अगर रख रहे हैं तो यहाँ पर एंगुलर स्ट्रेन इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि ये ऐसा स्ट्रक्चर बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल हो जाएगा, ये शो नहीं करना चाहेगा। Same is the case here कि यहाँ पर ये पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ बुलाएगा और अपनी तरफ बुलाएगा तो ये हो जाएगा हमारा कुछ ऐसा केस, सेम, बस यहाँ पर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा, लेकिन एंगुलर स्ट्रेन तो यहाँ पर भी बढ़ गया है ना, ये भी स्ट्रक्चर नहीं हो सकता वैलिड, ठीक है। यहाँ पर भी क्या होगा, ये इसको इधर बुलाएगा और यहाँ पर इस इधर बन जाएगा एक फ्री रेडिकल और बॉन्ड इधर आ जाएगा, जो कि अगेन नॉट पॉसिबल। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो आपका स्ट्रक्चर बन सकता है वो इसका बन सकता है, बाकी में किसी का भी नहीं शो होगा रेजोनेंस। Is that clear? तो आपको सिर्फ ये नहीं देखना कि भाई कंजुगेशन है फटाफट से हमने रेजोनेंस बना दिया, अरे आपको ये भी चेक करना पड़ेगा कि क्या वहां पर बॉन्ड स्टेबल है या नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ कॉन्जुगेशन देख के नहीं भागना है, ये भी देखना है कि बॉन्ड स्टेबल है या नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है which one of the following is more stable. Hint है आपके लिए कि यहां पर लगेगा आपका extended conjugation and cross conjugation का कंसेप्ट। तो देखिए पहला देखा जाए तो पहले में अगर थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ तो यहां पर क्या है, देखो pi bond, sigma bond, pi bond, sigma bond and lone pair, मतलब ये कॉन्जुगेशन चला आ रहा है, ये कंजुगेशन आपका चला आ रहा है, ठीक है। इसी को बोलते हैं एक्सटेंडेड कंजुगेशन। यहां पर देखा जाए तो पाई सिग्मा लोन पेयर इधर से और पाई सिग्मा लोन पेयर इधर से, मतलब बीच में रुकावट आ रही है, राइट, ठीक है। पाई सिग्मा सिग्मा आ जा रहा है, पाई सिग्मा सिग्मा आ जा रहा है, लेकिन लोन पेयर आ जा रहा है बीच में, लेकिन कंजुगेशन तो है लेकिन एक्सटेंडेड कंजुगेशन नहीं है। तो जहां पर एक्सटेंडेड कंजुगेशन होता है, जहां पर एक्सटेंडेड, ठीक है, कंजुगेशन होता है, वहां पर स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। Stability is more on extended conjugation. Extended conjugation जहां पर होगा स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, तो यहां पर स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा होगी। अब इधर देखिए तो यहां पर देखिए तो पाई सिग्मा सिग्मा पाई, लेकिन यहां पर देखा जाए तो pi sigma pi sigma pi, देख रहे हैं यहां पर कॉन्जुगेशन, अगेन यहां पर एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है तो इधर हो जाएगा आपका ज्यादा स्टेबिलिटी, तो सही आंसर हो जाएगा आपका ये आंसर। क्लियर है? तो यहां पर ये ज्यादा स्टेबल होगा और इधर ये ज्यादा स्टेबल होगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखा जाए तो हमसे बोला जा रहा है कि इनके मीजोमेरिक पावर के ऑर्डर में इसको अरेंज कीजिए। मीजोमेरिक इफेक्ट, मीजोमेरिक इफेक्ट मतलब कि पूरे स्ट्रक्चर में या पूरे साइकिल में या पूरे चेन के अंदर इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेना या इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देना, इसी कैपेबिलिटी को बोलते हैं हम मीजोमेरिक इफेक्ट। लेकिन इसका एक कंडीशन ये इंपॉर्टेंट होता है कि ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ या डोनेट करना चाहिए थ्रू रेजोनेंस। रेजोनेंस की वजह से यहां पर पूरे स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रॉन चला जाएगा या पूरे स्ट्रक्चर से इलेक्ट्रॉन खींचा चलाएगा। तो इस केस में हम बताना है, हमें बताना है कि मीजोमेरिक पावर किसका सबसे ज्यादा होगा। तो यहां पर देखिए O, N H, O H and N H two.
ठीक है, तो मीजोमेरिक इफेक्ट आप देख सकते हैं, इन सबके पास लोन पेयर है और इसके पास नेगेटिव चार्ज भी है, इसके पास नेगेटिव चार्ज है, इसके पास लोन पेयर है और इसके पास भी लोन पेयर है। तो यहां पर ये सभी के सभी कैसा इफेक्ट शो करेंगे, ये पूरा का पूरा क्या करेगा, स्ट्रक्चर के अंदर रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन देने का काम करेगा। मतलब this is an electron donating group, this will be an electron donating group through resonance, this is a EDG through resonance. Resonance के कारण से पूरे स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, इलेक्ट्रॉन की लहर ऐसे दौड़ जाएगी। हमेशा याद रखना बेटा, जो नेगेटिव चार्ज होता है it is more, it is a better electron donating group than a lone pair. Lone pair और अगर नेगेटिव चार्ज के कंपैरिजन में देखूं तो negative charge is a better electron donating group. और यहां पर देखिए, ये है हमारे पास, इसके पास लोन पेयर, इसके पास भी लोन पेयर, इसके पास भी लोन पेयर। तो अब क्या होगा, ठीक है, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाइए, आंसर बताइए। I hope अभी तक आप लोगों ने आंसर बता दिया होगा, ठीक है, अपने आप जो भी सॉल्व करे होंगे पेन कॉपी लेके उसमें भी आपने सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम इसका आंसर। तो देखा जाए तो यहाँ पर सेकंड वाला सबसे अच्छा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ठीक है, NH minus is the best electron donating group, ठीक है। उसके बाद आता है O minus, ठीक है, O minus. तो मैंने क्या बोला था, लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज में नेगेटिव चार्ज अगर जिसके पास है वो सबसे अच्छा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा, और उसमें भी सबसे अच्छा कौन है, NH। अब NH और O में, O minus में NH क्यों है बेटा, ये इसके पास थोड़ा सा तो अपना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी तो है, तो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होने के कारण NH क्या करेगा, ज्यादा अच्छे से इलेक्ट्रॉन दे सकता है as compare to O minus, ठीक है। तो दो और फिर ये, और चार और तीन में सबसे अच्छे से इलेक्ट्रॉन कौन दे सकता है भाई, चार दे सकता है ना, क्योंकि अभी इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कम है, इलेक्ट्रॉन पूरे स्ट्रक्चर में दे देगा आसानी से, तो चार फिर तीन। अब इधर देखा जाए तो लोन पेयर तो सबके पास है, लेकिन यहां पर ये जो वन है ये सबसे अच्छे से इलेक्ट्रॉन देगा, उसके बाद ये और उसके बाद ये, तो वन टू थ्री ये हो जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप का ऑर्डर, ठीक है। यहाँ पर सबसे ज्यादा मेसोमेरिक पावर किसकी है, फर्स्ट फिर सेकंड फिर थर्ड की। क्लियर, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम next question, arrange the following in their stability order. तो यहां पर आपका मेसोमेरिक इफेक्ट भी लगेगा, इंडक्टिव इफेक्ट भी लगेगा, सारे इफेक्ट्स को लगाते हुए आपको बताना है कि यहां पर क्या हो जाएगा स्टेबिलिटी का ऑर्डर। तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर जब भी हम बताएंगे तो यहाँ पर है नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, मतलब जो नेगेटिव चार्ज को कम कर रहा होगा, जो नेगेटिव चार्ज को खींच रहा होगा, वो स्टेबिलिटी बढ़ाएगा। नेगेटिव चार्ज को कौन कम कर रहा होगा, कौन खींच रहा होगा? तो देखा जाए तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसके पास है लोन पेयर, ये पूरे स्ट्रक्चर में नेगेटिव चार्ज घुमाएगा। कैसे घुमाएगा? ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज घुमाएगा। ये भी पूरे स्ट्रक्चर में नेगेटिव चार्ज घुमाएगा, लेकिन इसका ऑर्थो ये है और ये है पैरा पोजीशन, इसका ऑर्थो ये है और ये है पैरा पोजीशन। इसको भी क्या करना है, ये भी आपका नेगेटिव चार्ज पूरे स्ट्रक्चर में घुमाएगा, कहां पर? ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। इसके पास भी है लोन पेयर, ये भी पूरे स्ट्रक्चर में, okay sorry, this is positively charge, ठीक है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, तो ये तो भाई क्या करेगा, ये दुख को खींचेगा, राइट, ये दुख को खींचेगा। लेकिन ये जो दुख को खींच रहा है वो आपका कैसे खींच रहा है, तो यहां पर देखा जाए तो सभी क्या कर रहे हैं, स्टेबिलिटी को घटा रहे हैं, सिर्फ एक स्टेबिलिटी को बढ़ा रहा है, that is fourth one by minus M effect. बाकी सभी के सभी plus M plus M plus M effect show कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मीजोमेरिक इफेक्ट तो नहीं लग रहा इधर, लेकिन हाँ इंडक्टिव इफेक्ट जरूर लग रहा है, इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है, कौन सा इफेक्ट? इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है। स्टेबिलिटी इन तीनों की कम हो रही है, सिर्फ इसकी स्टेबिलिटी बढ़ रही है, तो फोर्थ सबसे ज्यादा स्टेबल, ठीक है। अब मीजोमेरिक में NH2 and OH2 में सबसे अच्छा कौन सा होता है, ठीक है, उसके बाद सबसे ज्यादा स्टेबल होगा 2, 4 के बाद 2, 3 और 1 में देखा जाए तो 3 जो होगा ये लेस मीजोमेरिक पावर होता है OH का एज कंपेयर टू NH2, तो ये लीस्ट स्टेबल होगा, this will be least stable, this is most stable, और उसके बाद सेकंड नंबर पे और फिर थर्ड, ठीक है। चलिए तो बेटा आज की क्लास में हमने देखा कि हम किस तरह से resonance, mesomeric, inductive and hyper conjugation के हेल्प से हम अपने स्टेबिलिटी का ऑर्डर बता सकते हैं किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का। और हमने देखा कि किसी भी चार्ज स्पीशी का जो स्टेबिलिटी होता है वो कैसे हम बताते हैं बाय यूजिंग इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। और भी इसी तरह की अगर सीरीज आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको नेक्स्ट सीरीज किस पे चाहिए। अभी तो हमने जीओसी पढ़ लिया है, ठीक है। तो आई होप आप लोग को ये लेक्चर बेनिफिशियल लग रहा होगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Okay, thank you so much, good bye and take care.